हेलो दोस्तो मैं दीपग मिश्रा अपने चैनल वो भयानक की यादों में आपका स्वाकत करता हूँ दोस्तो रोती आत्मा हाँ दोस्तो आज की कहानी कुछ ऐसी ही है एक दुखी मा के उपर जो मरने के बाद बन गई रोती आत्मा हरीपुर गाओं हरीपुर गाओं में एक परिवार रहता था जिसमें पती पत्नी और एक पच्चे थी लड़की दोस्तो हरीपुर गाओं में जो परिवार था उस परिवार का जो मालिक था जो आदमी था वैं पहुत ही शराबी था तरह तरह से अपनी पत्नी को प्रतालित करता था हमेशा बिना कारणियों से गाओं वालों के सामने जलील करता था और मारता पीटता था उसका कहना था कि इतने साल हो गए लेकिन ये मुझे एक बेटा नहीं दे पाई सिर्फ एक ही लड़की थी उसके बाद उसे कोई भी बच्चा पैदा नहीं हुआ और उसके तरह तरह के तानों से तंगा कर वै ऐसी हरकते करने लगा देर राता था शराब पीकर और पत्नी के साथ मार पीट करता और तो और तान तरे कोजहाओं के चक्कर में पढ़के उल जलूल चीजों को लेकर घर पर आ जाता और अपनी पत्नी के उपर अजमाईश करता उसकी पत्नी उसे बहुत समझाती कि ये सब भगवान का खेल है इसमें मेरा क्या कुसूर है लेकिन वो शराबी तो जैसे हैवान बन चुका था एक दिन की बात है दोस्तों जंगल के अंदर एक तांत्रिक उससे इस शराबी की भेट हो गई और ये उसके जहासे में आ गया उसने कहा तेरे भाग में पुत्र है ये सुनकर बहुत ही खुश हुआ लेकिन उसके लिए तुझे जैसा मैं कहूंगा वैसा ही करना पड़ेगा शराबी ने बोला महराज आप जो बोलेंगे मैं वो करने को तायार हूँ तो ठीक है सुन तांत्रिक ने कहा किसी भी तरहे अपनी पत्नी को यहां मेरे पास लेया बाकी का काम मैं देख लूँगा और एक बात तुझे बताता हूँ तेरी पत्नी के अंदर एक डाइन की आत्मा गानवास है वै इसलिए लड़का पैदा होने ही नहीं देती है क्योंकि वो जो डाइन थी उसको भी इसी प्रकार प्रतालित करके मारा गया था उसी की आत्मा तेरी पत्नी के अंदर गुश शरावी ढर गया उसने कहा महराज आप ही कुछ उपाए बताईए आ तो ठीक है जैसा मैंने कहा वैसा कर कर लमवश्य की रात है अपनी पत्नी को लेकर मेरे पास आ जाना और ध्यान रहे उसकी बच्ची को मतलाना ठीक है महराज और आसपास देख लेना कि कोई तेरा पीछा त शरावी गया घर पर बहुत ही खुश था लेकिन एक प्रकार से उसे डर भी था कि मेरी पत्नी के अंदर इस डाइन का निवास है मुझे क्यों नहीं पता चला दूसरा दिन आया शरावी ने अपनी पत्नी को बहुत ही मीठी मीठी बातों में भसा लिया कि ठीक है मुझे आजगी नहीं मेटा नहीं तो नहीं मेटी तो है पत्नी बहुत ही खुश हो गई सरावी ने कहा आज हम दोनों कहीं घूमने चलते हैं जंगल की सेर करने चलते हैं पत्नी बहुत खुश हुई बोले हां हम लोग जरूर चलेंगे हमारी बच्ची भी बहुत खुश हो जाएग सरावी ने कहा मच्ची को ले जाने की जरूरत नहीं है सिर्फ हम दोनों चलेंगे पत्नी बोली तो वो घर पे अकेली रहेगी हाँ तो क्या हुआ अब वो छोटी नहीं है साथ साल की हो चुकी है पत्नी ने कहा इतने दिन बाद पती ने इतने प्यार से बोला है तो जाने तो कोई बात नहीं बोड़ोसी हो के हाँ बोला नहीं उसे सोता रहने देना खाना पीना खिला के सुला देना ठीक है जैसा आपकी इच्छा हम लोग जल्दी आ जाएंगे ना पत्नी ने कहा हाँ बहुत जल्दी जा जाएंगे और सराभी अमवश्य की रात को ग्यारा बजे अपनी पत्नी को लेकर जंगल की तरफ चल गया बहुत ही घना जंगल था जगय जगय डरावनी आवाजे आ रही थी और तभी आ गई तांत्रिक की कुटिया पत्नी ने पूचा ये आप कहां ले आए ये तो अंधकार जंगल है मैं तुम्हें एक महराज के दर्सन कराने लाया हूँ जिनके दर्सन करने से ही हमें बहुत ही खुश्यां प्राप्त होंगी और तुम्हें पुत्र भी प्राप्त होगा शरावी बोला आप फिर उनी बातों में आ गए मैंने आपको समझाया था ना अरी मेरी बात तो सुन महात्मा के दर्सन तो कर ले पत्नी ने कहा ठीक है ठीक है आप नहीं सुदरोगे इतनी दूर आई हूँ तो जैसा आप कहते हैं वैसा कर लेती हूँ पत्नी को लेकर वै शरावी महात्मा तांत्र के पास गया तांत्र को समय तंत्र विद्याय कर रहा था और उसकी जैसे ही हवन पूरा हुआ उसने सामने पिंजले में रखे हुए कबूतर को पकड़ा और उसको छुड़ी से गर्धन काटके उसका खून पी लिया गय देखकर इसकी पत्नी डर गई और उसके बाद तांत्र कने लालाला के करते हुए खा ले आया इसे हा महराज बैठा देश पटे के उपर मेरे सामने से बैठा अभी निकालता हूँ उसके अंदर से जो प्रेदात्मा है जो टाइन है उसे पत्नी खबरा गई उसने भागने की कोशिस की लेकिन तांत्र के चेलों ने उसे पकड़ लिया तांत्र के ने कहा बांदो इसे जार से और तो दोस्तों बाकी की कहानी अगले भाग में अच्छी लगे तो कमेंट लाएक सस्क्राइब अवस्च करें